नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC solutions with Anuj. जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज हमारा cpo का पहली शिफ्ट का पेपर हो चुका है, तो जो भी उसमें क्वेश्चंस आए थे उनको डिस्कस करते हैं। देखो, क्वेश्चन वही आए थे जो मैंने कल शाम को बता दिए थे कि इन टॉपिक से आ सकते हैं और उन्हीं टॉपिक से क्वेश्चन थे। पीडीएफ भी मैंने शेयर कर दी थी। तो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि जो दिवाली है वो हिंदू कैलेंडर के निम्नलिखित में से किस महीने में आती है? तो दिवाली आपकी कार्तिक के महीने में आती है। अगर हम बात करें रक्षाबंधन, श्रावण मास में पूर्णिमा के दिन या पूर्णिमा के दौरान मनाया जाता है और होली हिंदू कैलेंडर के अंतिम महीने में मनाई जाती है और इसे फागुन मास में मनाया जाता है। देखो, हमसे दिवाली पूछा गया था, अगली शिफ्टों में होली के बारे में भी पूछ सकता है, तो इसको अपने ध्यान से देख लीजिएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कथासरित सागर किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये सोमदेव के द्वारा लिखा गया था। क्वेश्चन पूछा गया था किस भाषा में लिखा गया था, तो ये आपका संस्कृत भाषा में लिखा गया था। किस भाषा में लिखा गया था? संस्कृत भाषा में लिखा गया था। कथासरित सागर को कहानियों के महासागर के रूप में भी जाना जाता है। यह भारतीय किंवदंतियों, परियों की कहानियाँ और लोक कथाओं को प्रसिद्ध ग्यारहवीं शताब्दी का संग्रह है, जिसे सोमदेव ने संस्कृत में लिखा था। आज की शिफ्ट में पूछा गया था कि किस भाषा में लिखा गया था, तो ये आपका संस्कृत भाषा में लिखा गया था और किसके द्वारा लिखा गया था? सोमदेव के द्वारा लिखा गया था। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, किस संविधान संशोधन द्वारा एक ही व्यक्ति को एक या एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल या संघ राज्य क्षेत्रों का उपराज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? जो सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था 1956 में, जो सातवां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था 1956 में, उसके तहत ये चीज़ बोली गई थी। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन से लेके एक सौ बासठ में राज्यपाल की नियुक्तियां, शक्तियां, राज्यपाल की स्थिति से संबंधित अन्य सभी चीज़ों का वर्णन किया गया है। भारतीय संविधान का भाग छः सरकारी नियुक्ति और अधिकार प्रदान करता है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अंतर्गत राज्य के राज्यपाल का पद होना चाहिए और अनुच्छेद 155 में राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित है। 1956 के सातवें संविधान संशोधन के बाद दो या दो से अधिक राज्यों के राज्यपालों को एक ही व्यक्ति या केंद्र शासित प्रदेश के नियुक्त किया जा सकता है। अब देख लेते हैं इसके बारे में। देख लीजिए, भारत के जो संविधान में राज्यपाल हैं उससे संबंधित सभी अनुच्छेद देख लेते हैं, क्या पता अगली शिफ्टों में पूछ लिए जाएं। तो सबसे पहले आता है एक सौ तिरपन। एक सौ तिरपन कहता है राज्यों के राज्यपाल, राज्य का एक राज्यपाल होना चाहिए, दो या दो से अधिक राज्यों का एक राज्यपाल हो सकता है। 155 में कहता है राज्यपाल की नियुक्तियां। 156 में बोलता है राज्यपाल का कार्यालय। एक सौ सत्तावन में कहता है राज्यपाल के रूप में नियुक्त के लिए योग्यता क्या होती है। इसमें आप याद रखना 35 साल उसकी एज होनी चाहिए, एज भी याद रखना पूछी जा सकती है। एक सौ अट्ठावन में कहता है राज्यपाल के कार्यालय की शर्तें हैं और 160 में कहता है कि कुछ आस्कनीतियों में राज्यपाल के कार्यों का निर्वहन। अगर आपसे बात की जाए 161 की, तो एक सौ, एक सौ इकसठ में क्या होती है, पार्डनिंग पावर होती है गवर्नर की, वो भी आपने याद रखना है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि अनुच्छेद 48 ए पर्यावरण की रक्षा और सुधार तथा वनों और वन्य जीवों की रक्षा के बारे में है, इसे किसके तहत रखा गया था? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। अगर हम बात करें directive principle of state policy DPSP, आपने याद रखना है ये किस संविधान से लिया गया था? तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया था। दूसरी चीज़ याद रखनी है, इसे बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में जोड़ा गया था। बयालीसवां जो संविधान संशोधन था उसमें 10 डीपीएसपी जोड़े गए थे, directive principle of state policy. Total अभी हमारे संविधान में कितने हैं? 11 हैं, और ग्यारहवां जोड़ा गया था हमारा, कब जोड़ा गया था? जो आपका छियासी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था 2002 में, उसमें जोड़ा गया था ग्यारहवां। टोटल कितने हैं? 11 हैं। 10 आपके बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़े गए थे और ग्यारहवां जोड़ा गया था जो छियासी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था उसमें जोड़ा गया था। कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है, ये आपने याद रखना है। उसके बाद देख लेते हैं, जैविक विविधता अधिनियम 2002 का जन्म भारत द्वारा जैविक विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में निहित उद्देश्यों को साकार करने के प्रयास से हुआ, जो राज्यों के अपने जैविक संसाधनों का उपयोग करने में संप्रभु अधिकारों को मान्यता देता है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में सेल्यूकस निकेटर का राजदूत कौन था? ये फेज ट्वेल्व के पेपर में भी पूछा गया था, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो मेगस्थनीज इसका सही आंसर हो जाएगा। मेगस्थनीज जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में सेल्यूकस प्रथम निकेटर के यूनानी राजदूत थे। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान किसी समय भारत आया था और मेगस्थनीज ने इंडिका पुस्तक के भारत में बान उसकी जानकारी की संकलित की थी और अब उपलब्ध नहीं है, अर्थात कहीं खो गया है। ठीक है, आपने तीनों चीज़ याद रखनी है, मेगस्थनीज, सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य। मेगस्थनीज ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था इंडिका। उसके बाद अगला क्वेश्चन था, द गाइड पुस्तक के लेखक कौन है? द गाइड जो पुस्तक है उसके लेखक हैं आपके आर के नारायण। द गाइड भारतीय लेखक आर के नारायण द्वारा लिखित एक उपन्यास है। यह 1958 में प्रकाशित हुआ था। उपन्यास का नायक जो एक टूर गाइड है उसे आध्यात्मिक मार्गदर्शक बनाने की यात्रा पर केंद्रित है। उपन्यास ने 1960 में साहित्य अकेडमी पुरस्कार जीता था। कब जीता था? 1960 में। और याद रखिएगा 1960 में ही बॉम्बे का भी विभाजन हुआ था और महाराष्ट्र और गुजरात जो है वो दो स्टेटें बनी थी। क्वेश्चन फेस ट्वेल्व में पूछा गया था कि जो महाराष्ट्र है उसका स्टेटहुड डे क्या है, तो वो था आपका 1 मई 1960। तो ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद आता है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इंपॉर्टेंट पुस्तकें और लेखकें देख लेते हैं इनके। तो सबसे पहले है रविंद्रनाथ टैगोर, इन्होंने लिखी गीतांजलि और काबुली वाला। अरुंधति रॉय इंपॉर्टेंट है, the God of small things, ठीक है, the ministry of उसमें हैप्पीनेस, एक्सट्रीम हैप्पीनेस या utmost happiness, the algebra of infinite justice, ठीक है, ये आपने याद रखनी है।
उसके बाद आया था असद अली खान डैश वादन के उस्ताद हैं, तो रुद्र वीणा के उस्ताद हैं असद अली खान। भारतीय संगीतकार असद अली खान का जन्म 1 दिसंबर 1937 को हुआ था। वे रुद्र वीणा बजाते थे, जो एक तार वाला वाद्य यंत्र है। ये याद रखना है कि रुद्र वीणा क्या है, एक तार वाला वाद्य यंत्र है। खान ने कई राष्ट्रीय सम्मान जीते, जैसे कि 2008 में नागरिक सेवा के लिए पद्म भूषण पुरस्कार और 1977 में संगीत नाटक अकादमी अवार्ड जीता था। अगर हम बात करें सितार की तो रविशंकर, पंडित निखिल बनर्जी, अनुष्का शर्मा, इमरात खान और विलायत खान। तबला की बात करें जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा, अनुचो चटर्जी, अनुराग पाल, शंकर घोष। और शहनाई की बात करें तो बिस्मिल्लाह खान आपके इंपॉर्टेंट हैं, एश बल्लेश्वर, भास्करनाथ, अनंतलात और राजेंद्र बरसन्ना। अगर इन सभी की आपको पीडीएफ चाहिए तो वो आपको हमारे Telegram channel SSC solutions with Anuj पर मिल जाएगी। कल ही मैंने सारे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक थे उनकी पीडीएफ सेंड की है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था वित्त आयोग, फाइनेंस कमीशन जो है उसका आर्टिकल कौन सा है, आर्टिकल 280। देखो आर्टिकल से तीन से चार क्वेश्चन पूछे गए हैं और डायरेक्ट आर्टिकल पूछे गए हैं, बिल्कुल डायरेक्ट, ठीक है। तो आर्टिकल अपने अच्छे से कर लीजिएगा। वित्त आयोग का गठन भारत के राष्ट्रपति द्वारा संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत आता है। भारतीय राष्ट्रपति द्वारा भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग की स्थापना की गई थी। वित्त आयोग संघ और राज्य सरकार के बीच कुछ राजस्व संसाधनों के आवंटन के उद्देश्य में एक संवैधानिक निकाय है। यह केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय संबंधों को परिभाषित करने के लिए बनाया गया था। इसका गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। अगर हम बात करें उन्नीस सौ इक्यावन की तो उन्नीस सौ इक्यावन में पहले जनरल इलेक्शन हुए थे। पूछ सकता है कि फर्स्ट जनरल इलेक्शन कब हुए थे, उन्नीस सौ इक्यावन में हुए थे। उन्नीस सौ इक्यावन में गठित वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष भी याद रखिएगा केसी नियोगी हैं। उसके बाद है बैडमैन किसकी आत्मकथा है, तो आपकी जो बैडमैन है वो किसकी, गुलशन ग्रोवर की आत्मकथा है। अनुच्छेद पिचहत्तर, देखो बिल्कुल डायरेक्ट पूछा गया है। अनुच्छेद पिचहत्तर के अनुसार जो आपका सीओएम होता है, जो मंत्रिपरिषद होता है, वो सामूहिक रूप से किसके उत्तरदायी होता है, तो वो आपका लोकसभा के उत्तरदायी होता है। अगर हम बात करें लोकसभा की तो लोकसभा में आपका मनी बिल प्रेजेंट किया जाता है। लोकसभा में एक ये चीज़ याद रखना कि लोकसभा का आर्टिकल कौन सा होता है, एक तो लोकसभा की एज याद रखनी है 25 साल, और आर्टिकल कौन सा होता है, आर्टिकल होता है इसका आर्टिकल 81, ठीक है। ये दोनों हमने याद रखने हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन सेम है ये तो कि बैडमैन की, बैडमैन किसकी आत्मकथा है, गुलशन ग्रोवर की, अनुच्छेद पिचहत्तर। उसके बाद पूछा गया है, देखो इस पिचहत्तर के बारे में अच्छे से बता देते हैं। जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद पिचहत्तर तीन है उसके अनुसार जो मंत्रिपरिषद है सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगा। अनुच्छेद पिचहत्तर मंत्रिपरिषद से संबंधित प्रावधानों के बारे में बात करता है। मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की कुल सदस्यों की संख्या से 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए। राष्ट्रपति के प्रशांत प्रत्यय मंत्री पद धारण करेंगे और मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगा।
<clears throat> ठीक है, उसके बाद पूछा गया था कुचिपुड़ी, ये मैंने बहुत बार अपनी वीडियोस में करवा रखा है, कल भी मैंने ये भेजा था पीडीएफ के रूप में। तो कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश से संबंधित है। देखो एक होता है भारतनाट्यम, भारतनाट्यम मैंने याद भी अच्छे से करवाया था। भारतनाट्यम एन से नाट्यम आ रहा है तो इसको याद रखिएगा तमिलनाडु, एन से नाट्यम और एन से नायडू, तमिलनाडु। ठीक है, ऐसे ही कुचिपुड़ी में देखो पुड़ी पी आ रहा है तो ये हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश। ठीक है, कुचिपुड़ी क्या हो जाएगा हमारा आंध्र प्रदेश। उसके बाद आता है केरला। केरला के दो मुख्य होते हैं, एक होता है हमारा कथकली, के के आ गया तो कथक कली, और एक होता है हमारा मोहिनीअट्टम। कौन सा होता है? मोहिनीअट्टम। ये दो इंपॉर्टेंट हमारे केरला के हैं। बाकी उड़ीसी उड़ीसा का, मणिपुरी मणिपुरी का, और एक सत्रिय होता है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सत्रिय, वो कहाँ का है? वो है आसाम का। सत्रिय में हमने ये याद रखना होता है कि जो ये सत्रिय है इसको 2000 में संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा क्लासिकल डांसेज में इन्वॉल्व किया गया था। तो ये क्वेश्चन हमारा फेज ट्वेल्व में पूछा गया था। ठीक है, कुचिपुड़ी जो है एक पारंपरिक भारतीय शास्त्रीय नृत्य प्रारूप है जिसकी उत्पत्ति आंध्र प्रदेश में हुई थी। यह एक अभिव्यंजक नृत्य प्रारूप है जो नृत्य, संगीत और नाटक का संगम है। उसके बाद आता है किस भारतीय राज्य, देखो कल जो वीडियो करवाई थी मैंने उसमें भी ये वो कम से कम दस बार बताया था कि किस भारतीय राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है। तो सबसे कम किसकी है? बिहार की। और सबसे ज़्यादा किसकी है? केरला की। सबसे ज़्यादा किसकी है? केरला की। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की कुल साक्षरता दर इकसठ पॉइंट अस्सी है। इसमें पुरुष साक्षरता दर इकहत्तर पॉइंट बीस है, महिला साक्षरता दर इक्यावन पॉइंट पचास है। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार सबसे कम साक्षर राज्य है और सबसे ज़्यादा किसका है? केरल का है, 93.91%। अगर हम बात करें लिटरेसी रेट की, लिटरेसी रेट की अगर हम बात करें तो अगर हम बात करें ओवरऑल कितना है इंडिया का, तो ओवरऑल हो जाएगा आपका 75.04 ओवरऑल लिटरेसी रेट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आता है निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। देखो डीपीएसपी से डायरेक्ट दो क्वेश्चन पूछे गए थे, पहले भी बता चुके हैं। डीपीएसपी कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। ठीक है, दूसरा क्या है, किस टोटल कितने डीपीएसपी हमारे संविधान में? ग्यारह हैं। दस कहाँ से लिए गए हैं? दस जो आए थे वो किस में आए थे? फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में एक्ट, एक्ट में आए थे, और ग्यारहवां आया था जो आपका एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था उसमें आया था। ठीक है, पहले तो ये चीज़ याद रखनी है। उसके बाद क्वेश्चन में पूछा गया था ये जो है कौन सा कर्तव्य नहीं है, तो आपका वोट डालने का अधिकार ऑप्शन में था, वो आपका कर्तव्य नहीं है। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया। देखो आज पूछा गया है, कल ये भी पूछ सकता है कि किस समिति के अंतर्गत इनको जोड़ा गया था। जो स्वर्ण सिंह समिति थी उसकी सिफारिश पर भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख अनुच्छेद इक्यावन ए में रखा गया है, पार्ट फोर ए में। मौलिक कर्तव्य प्रकृति में गैर न्यायिक हैं। मौलिक कर्तव्यों का विचार रूसी संविधान, आयरलैंड मतलब आयरिश रूसी संविधान, कर्तव्यों का विचार रूसी संविधान से लिया गया है।
भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में दस जोड़े गए थे। ग्यारहवां कब जोड़ा गया था? एटी सिक्स में, ये याद रखना पूछा जाता है। और भारतीय संविधान में टोटल कितने हैं? टोटल हमारे पास ग्यारह मौलिक अधिकार हैं। सबसे पहले है संविधान का पालन करना और राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रगान का सम्मान करना। दूसरा है स्वतंत्रता संग्राम के आदर्शों का पालन करना, भारत की संप्रभुता और अखंडता की रक्षा करना, देश की रक्षा करना, आह्वान किए जाने पर राष्ट्रीय सेवाएं प्रदान करना, समान मातृत्व की भावना रखना, मिश्रित संस्कृति का संरक्षण करना, प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण करना और वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित। देखो ये सारे पढ़ लीजिए क्योंकि आज के ऑप्शन में कुछ और दिया गया था, कल के में कुछ और दे देगा। तो ये ग्यारह हैं, ग्यारह पढ़ के जाइएगा, बढ़िया से दो नंबर मिल जाएंगे। उसके बाद आता है what is the full form of Mudra. Mudra की फुल फॉर्म पूछी गई थी, micro units development and refinance agencies, ठीक है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 8 अप्रैल 2015 को माननीय प्रधानमंत्री द्वारा 10 लाख रुपए तक के ऋण उपलब्ध कराने के लिए शुरू की गई एक योजना है। पीएमएमवाई के ये आप देख लीजिए, पचास हज़ार तक के ऋणों को सम्मिलित करते हुए शिशु नाम दिया गया था। अगर आपका पचास हज़ार रुपये से ऊपर और पाँच लाख से कम है तो तरुण तरुण है, और पाँच लाख और दस लाख के बीच में है तो उसका क्या हो जाएगा, ऋणों को तरुण है, इसका किशोर है और इसका शिशु है। देखो पचास हज़ार तक है तो शिशु है, पचास हज़ार से पाँच लाख है तो किशोर है, और पाँच लाख से दस लाख के बीच में है तो उसको तरुण कहा गया है। एक बल्लेबाज को कितने तरीके से आउट किया जा सकता है? तो एक बल्लेबाज को दस तरीके से आउट किया जा सकता है। दस तरीके देख लीजिए। पहला तरीका क्या है, खिलाड़ी को बोल्ड किया जा सकता है, कैच आउट हो सकता है, एल बी डब्ल्यू, प्लैम्प, ये आप देख लीजिएगा, ये तो ना भी पूछा जाए दोबारा। ये बाकी ये है कि बिना परमिशन के गेंद को हैंडल करना, डबल हिट, दो बार मान देना, समय समाप्त हो जाना, ये सब। एक क्वेश्चन पूछा गया था जो कि इसमें लिखा नहीं है हमने। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि 2019 में जो भारत रत्न दिया गया था वो किसको दिया गया था? 2019 में भारत रत्न भूपेन हजारिका को। क्वेश्चन पूछा गया था कि भूपेन हजारिका को, जो भूपेन हजारिका थे उनको भारत रत्न किस वर्ष दिया गया था? तो उनको दिया गया था 2019। देखो ये क्वेश्चन क्यों पूछा गया था, क्योंकि उनको मरणोपरांत दिया गया था, पोस्ट ह्यूमसली दिया गया था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट बन जाता है कि उनको मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था। अगर हम 2024 की बात करें तो 2024 में पाँच जनों को दिया गया है। एक है फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन है एम एस स्वामीनाथन, ठीक है, नरसिम्हा राव, ये सारे आप एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जो डू और डाई है, डू और डाई, करो या मरो का नारा महात्मा गांधी जी ने किस उसमें दिया था? तो 8 अगस्त 1942 को क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था, क्विट इंडिया मूवमेंट।
उसमें महात्मा गांधी जी ने ये नारा दिया था, करो या मरो। क्या दिया था? महात्मा गांधी जी ने ये नारा दिया था, करो या मरो। तो ये आप याद रखना है, डू और डाई, करो या मरो का नारा किस उसमें दिया गया था? क्विट इंडिया मूवमेंट में दिया गया था। कब हुई थी क्विट इंडिया मूवमेंट? 8 अगस्त 1942 को। ठीक है, एक आपसे ये पूछा गया था कि वर्ल्ड वोटर्स डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वोटर्स डे ये कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड वोटर्स डे मनाया जाता है 22 मार्च को। ठीक है, कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो पूछे गए थे। देखो, इन्हीं मेन जो हमारा पेपर आ रहा है cpo का, वो एक तो आपका सेंसस 2011 से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। सेंसस 2011 से आज भी दो क्वेश्चन पूछे गए थे। एक आपका मेन है डांसेस से। देखो, डांसेस से आपसे आपके दो या तीन क्वेश्चन डांसेस से पूछे गए थे। एक आपका फेस्टिवल है, फेस्टिवल आज देखने को नहीं मिला है। ठीक है, उसके बाद है इंस्ट्रूमेंट। इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो हमें देखने को मिले, जैसे रुद्रवीणा कौन किससे संबंधित है, तो इसके भी दो से तीन क्वेश्चन बच्चे बता रहे थे। एक हमारा है आर्टिकल्स, कौन सा है आर्टिकल्स? आर्टिकल्स से चार या पाँच क्वेश्चन मिले हैं, बिल्कुल डायरेक्ट, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिले हैं, चार या पाँच क्वेश्चन हमारे आर्टिकल से मिले हैं। ठीक है, एक तो ये पाँच छः टॉपिक ऐसे हैं जो बार बार पूछे ही जाते हैं, तो इनको अच्छे से पढ़ के जाइएगा। अगर आपको इनकी पीडीएफ वगैरह कुछ भी चाहिए तो वो कल ही हमने अपने Telegram channel SSC solutions with Anuj पर डाल दी थी। हम अपने TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को <clears throat> सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।